Good morning my dear student, this the Yunus Ali from Saint Joseph School Maharajganj. आज आप लोगों का क्लास जो English फाइव का who did Patrick's homework का मैंने question answer one to four में ऑलरेडी आपको करा चुका हूँ। अभी जो रिमेनिंग आपका है जो six six seven five six seven ये मुझे कराना है। वन टू फोर ऑलरेडी आप लोगों का कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं वन टू फोर कंप्लीट हो चुका है, फाइव सिक्स सेवन मुझे कराना है। वैसे भी ये चैप्टर आप लोगों का ऑलरेडी क्लियर है, लेकिन ये चैप्टर पढ़ा चुके हैं, लेकिन आपको क्या करना है, इसकी जितने भी टफ मीनिंग है, जैसे मान लो कि यहाँ पे दिया हुआ है जो भी मीनिंग्स, इस मीनिंग को आपको बाई हार्ट कर लेना है, ठीक है ना। अपोजिट जो भी वर्ड यहाँ पे मेंशन किया गया है बच्चों, आप इसको भी अच्छे से बाई हार्ट कर लेना है। और हम आते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर में, लेकिन ये क्वेश्चन आंसर कराने से पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपको ट्रू फॉल्स को मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूँ। देखिए यहाँ पे पहला नंबर दिया हुआ है ऑलरेडी कि देखिए दिया हुआ है Patrick play the tennis and hockey. नहीं, पैट्रिक टेनिस और हॉकी नहीं खेल रहा था। पैट्रिक क्या खेल रहा था, बुक में ही ऑलरेडी मेंशन है, बुक में ही आपके यहाँ मेंशन है कि वो क्या खेलता था। He was playing with a little, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है he play baseball and the basketball. वो क्या खेलता था, बेसबॉल एंड बास्केटबॉल। तो इसलिए क्या हो गया कि ये वाला हमारा क्या ऑप्शन होगा, फॉल्स होगा। पहला हमारा फॉल्स होगा। दूसरा क्या होगा, एल्फ और एल्फ मतलब क्या होता है, जो जादुई बंदा था, छोटा सा लिटिल मैन था, वो क्या पहना था, एक लंबा सा टोपी पहना हुआ था, hat much like the witch, जैसे लगता है कोई जादू जादूगर नहीं होता है, विच का मतलब कोई जादू अचानक जिसको कहते हैं ना जादूगर, जो कि कुछ भी दिखा के काम कर देता है वैसे। तो ये ऑलरेडी बुक में ये लाइनिंग दिया हुआ है, इसका मतलब ये वाला सेंटेंस हमारा ट्रू है। Patrick got his A plus, हाँ पैट्रिक ने लास्ट में ए प्लस पाया है, इसलिए ये भी हमारा क्या होगा, सेंटेंस ट्रू होगा। एल्फ नो, अब ये वाला का elf know the multiplication table and history very well का वो जादूगर बंदे को, जो छोटा सा बंदा था उसको सब कुछ आता था, जोड़ घटाव नहीं आता था, वो उसको हेल्प करने वाला कौन था, पैट्रिक ही हेल्प किया था, इसलिए ये फॉल्स हो जाएगा। ही वॉज वेरी रूड, क्या होगा, बहुत रूड था अब काम करते समय, नहीं ये भी फॉल्स होगा। Patrick had change into the model kid, हाँ पैट्रिक क्या होता पहले अपने आप को बहुत बोर फील करता था, कुछ कोई भी काम करने में उसका मन नहीं लगता था पढ़ाई से रिलेटेड, लेकिन लास्ट में क्या होता है हेल्प के मदद से क्या हो गया, वो काम करने लगा और क्या हो गया, वो एक मॉडल किड हो गया। ये हमारा सेंटेंस सही है, इसलिए ये क्या हो गया, ट्रू हो जाएगा। अब इससे रिलेटेड कुछ और भी है जो कि हमको फिल इन द ब्लैंक्स करना है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है find a word from the lesson that mean the same as the group of word below. हम सब समूहों के लिए एक शब्द होता है कि ये इसका मीनिंग दिया हुआ है, a place where the book are kept for the people to read बोरो, हाँ, और बोरो मतलब क्या होता है, वो जगह जहाँ से किताब लाया जाता है पढ़ने के लिए, उसको क्या बोलते हैं हम लाइब्रेरी बोलते हैं, ठीक है ना। और दूसरा का इवेंट that ना, event that happen in the past, जो चीज़ ऑलरेडी गुजर चुके हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हिस्ट्री बोलते हैं, जो पास्ट होता है इतिहास कहते हैं। Work that assign to be done at home, जो आपको घर पे काम करने के लिए दिया जाता है, जैसे पढ़ाई से रिलेटेड मीनिंग्स याद करना, क्वेश्चन आंसर याद करना, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, होमवर्क बोलते हैं। तो ये ऑलरेडी आपको करवा दिया गया है। कुछ ये छोटी छोटी वर्ड है, इसको आपको खुद करना है, ट्राई करना है, ठीक है ना। नहीं नहीं होता है तो आप वैसे हम इसको पूछ सकते हैं, आपको क्या चीज़ जो हमारे व्हाट्सएप पे जो भी क्वेश्चन करेंगे सर इसकी बता दें पेज वाइज, आप पेज आप देख ही सकते हैं, पेज हमारा क्या है सिक्सटीन है, और I think कि आपके पास बुक अवेलेबल होगा। अब आते हैं हम लोग बच्चों नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर, हाँ, जो कि फाइव सिक्स सेवन मुझे बताना है। तो अब हम आते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन में। हम्म, देखिए फाइव नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, फाइव नंबर क्वेश्चन बोलता है why was the Patrick weary, weary मतलब क्या होता है, थका हुआ। तो Patrick got weary due to the elf. क्या हो गया, एल्फ जो था लिटिल मैन जो उसके होमवर्क कर रहा था, लेकिन उसे तो एल्फ को तो कुछ आता नहीं था, लेकिन बार बार क्या करता था, पैट्रिक को डिस्टर्ब कर रहा था, कहता था कि मुझे ये बुक लाओ, जाके लाइब्रेरी से लाओ, डिक्शनरी लेके आओ, हम्म, ठीक है ना, टेबल लेके आओ, ये सब कुछ उसको ऑर्डर करता था। और पैट्रिक क्या करता था, लाता था। लाने में वो तो अपने खुद पढ़ने के लिए टाइम नहीं दे पाता था, पढ़ता भी नहीं था, लेकिन ये एल्फ को होमवर्क के चक्कर में है, ए, जो एल्फ था उसकी सहायता कर रहा था, जिसकी वजह से उसे सब कुछ करना पड़ता था। अगर देखा जाए तो इनडायरेक्टली लेके पैट्रिक ही अपना होमवर्क करता था, एल्फ भी जस्ट एक कमांड करता था, ठीक है ना। And the little man did not know nothing that he had to the complete Patrick homework. For this he use to demand books, dictionary and so many things so that ताकि he could solve the problem. और ये सब चीज़ों को डिमांड करता था जिससे कि उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सके, उसके होमवर्क को कंप्लीट किया जा सके। तो ये हमारा क्वेश्चन फाइव का हुआ, फाइव का आंसर हुआ। अब आते हैं हम लोग बच्चों सिक्स, सिक्स का जो आंसर है हम वो क्या, in what way did Patrick turn into the model kid. किस तरीके से पैट्रिक क्या होगा मॉडल किड। मॉडल किड का मतलब क्या होता है, सभी के बातों को फॉलो करने वाला, एक सिंपल अच्छा बिहेव करने वाला को कहा जाता है मॉडल किड। हम इनफैक्ट वास्तव में every day in every way the little elf was a nag. अब क्या होता था कि अब रोज़ाना का रोज़ाना क्या कर रहा था लिटिल एल्फ, क्या करता था, नेग मतलब क्या होता है कि लापरवाही करते जाता था काम में, उसका प्रॉपर ढंग से काम नहीं कर रहा था, ठीक है ना। And Patrick was working harder than ever than he was in the drag. और पैट्रिक जैसे पहले आलसी था, बोरिंग फील करता था, अब क्या होगा दिन ब दिन वो रोज़ाना काम कर रहा है। He was he was staying up to the night. और क्या करता था, अपने घर घर में जहाँ पढ़ाई करता था वहाँ पर रात को भी ठहरा करता था। He had never felt so weary, और थका हुआ भी महसूस नहीं करता था, ठीक है ना।
And teachers and parents wondered, और टीचर्स और पेरेंट्स बहुत अजीब मतलब वो सरप्राइज फील किया, what had happened to the Patrick, Patrick के साथ क्या हो गया है। He was now the model kid, आज की डेट में बहुत अच्छा बंदा हो गया है। And he clean his room, अपने घर को साफ किया, did his chores and was the cheerful and the never rude. और कहने का मतलब है कि अपने इसका मतलब होता है, ये इस, इस मीनिंग का होता है, मतलब जो मतलब होता है कि डेली टास्क करना, अपना घर का काम कंप्लीट करना। वन वॉज चीयरफुल, और बड़ा खुश रहा करता था, नेवर रूड, और कभी भी रूड बिहेव नहीं करता था। इसका मतलब क्या होगा कि इस तरह से वो पैट्रिक एक मॉडल किड हो जाता है। तो मॉडल किड का मतलब क्या होता है कि अच्छा बिहेव करना, सबके साथ प्यार मोहब्बत से रहना, अपने काम को अंजाम देना, ठीक है ना। सेवन नंबर क्वेश्चन में आते हैं, all the all all the while who was the actually doing the homework. अच्छे फाइनली कौन इस काम को कर रहा था? काम को करने वाला तो पैट्रिक ही था, क्योंकि सी एल्फ तो सिर्फ डिमांड करता था, किताब के है, लाइब्रेरी से बुक लाओ, टेबल लाओ, टाइम टेबल लाओ, सब वो सिर्फ ऑर्डर करता था। लेकिन लाने वाला और करने वाला कौन था? पैट्रिक ही था। पैट्रिक ही सब एड एड करता था, सब्सक्रिप्शन करता था, सब उसको बताता था और इस तरह से वो लोग काम को अंजाम देते थे। तो all the while Patrick was actually doing the homework. Finally कौन काम कर रहा था? पैट्रिक ही अपने वर्क को अंजाम दे रहा था। तो बच्चों इन दिस वे अब हमारा ये चैप्टर जो है, अम, क्या नाम है, who did Patrick homework complete हो चुका है। इसके बाद से हम लोग आएंगे नेक्स्ट चैप्टर जो कि मैंने spinner three the three spinner मैं ऑलरेडी इस चैप्टर को मैं पढ़ा चुका हूँ और मैं इससे रिलेटेड जो भी हमारा क्वेश्चन आंसर निकलता है वो मैं आपको बताऊंगा। I hope कि इस चैप्टर में कोई भी क्वेश्चन आंसर नहीं दिया हुआ है, सिर्फ टिक द करेक्ट ऑप्शन करना है, तो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बता दूंगा, ठीक है ना। और यहाँ पे बोला गया ना कि who said who, देखिए यहाँ पे एक लाइनिंग बोला गया who said this following, यहाँ इस सेंटेंसेस को किसने आ, कहा है, तो इसको मैं आपको करा दूंगा, ठीक है ना। तो I hope कि that you usually understand this, आप इसको समझ लिए हैं, समझते हैं और आप इसको अच्छे ढंग से करेंगे, बाय हार्ट करेंगे। And stay your home and support your parent. I think take care yourself, have a nice day.